Hello friends, welcome to Study147। आज के वीडियो में हम Daily Current Affairs से 2024 को कवर करेंगे, जिसमें 8 जनवरी 2024 से रिलेटेड जितने भी इंपॉर्टेंट current affairs के क्वेश्चन हैं, साथ ही क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट जो भी की पॉइंट है, इनको हम डिटेल से कवर करेंगे। तो चलिए बिना किसी देरी के स्टार्ट करते हैं आज का हमारा इंपॉर्टेंट लेक्चर। पहला क्वेश्चन है, हाल ही में हिम तेंदुआ को किसने राष्ट्रीय प्रतीक घोषित किया है? राइट आंसर हो जाएगा किर्गिस्तान। तो अभी हाल ही में किर्गिस्तान, जिसकी राजधानी क्या है बिश्केक, इसके द्वारा हिम तेंदुआ इसको राष्ट्रीय प्रतीक घोषित किया है। यहीं पे यदि हिम तेंदुआ की बात की जाए तो इसका साइंटिफिक नेम आपको याद रखना है, पैंथेरा यूनिका इसका साइंटिफिक नेम हो जाएगा। और अंतर्राष्ट्रीय हिम तेंदुआ दिवस ये प्रतिवर्ष 23 अक्टूबर को मनाया जाता है। यहीं पे हिम तेंदुआ के बारे में आपको ध्यान देना है कि लद्दाख का राजकीय पशु यह भी हिम तेंदुआ है और हिमाचल प्रदेश इसका भी राजकीय पशु हिम तेंदुआ है। उत्तर प्रदेश की बात की जाए तो यहाँ का राज्य जलीय जीव यह गंगा डॉल्फिन को घोषित किया है और गंगा डॉल्फिन इसको भारत का राष्ट्रीय जलीय जीव यह 18 मई 2009 को घोषित किया था। अरुणाचल प्रदेश की बात की जाए तो यहाँ की राज्य तितली है केसर ए हिंद और हिम तेंदुआ इसको अभी हाल ही में राजकीय पशु घोषित कर दिया है किर्गिस्तान का। तो किर्गिस्तान की राजधानी आपको ध्यान रखनी है, इसकी राजधानी है बिश्केक और यहाँ की मुद्रा है किर्गिस्तानी सोम। इसी के साथ साथ एक तो है बकलोह अभ्यास और एक है खंजर युद्ध अभ्यास। ये दोनों के दोनों युद्ध अभ्यास भारत और किर्गिस्तान के मध्य आयोजित किए जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य की सिमलीपाल काई चटनी को जीआई टैग दिया गया है? तो सिमलीपाल काई चटनी की बात की जाए जो कि लाल बुनकर चींटियों के द्वारा बनाई जाती है, इसका जीआई टैग अभी हाल ही के अंदर दिया गया है ओडिशा राज्य को, यानी ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा इसका राइट आंसर। यहीं पे बात की जाए कि ये जो सिमलीपाल काई चटनी है यह ओडिशा की जो मयूरभंज जिला है इसके आदिवासी लोगों के द्वारा लाल बुनकर चींटियों से बनाई जाती है और इनके द्वारा जो यह बनाई गई चटनी है यह पोषण वह औषधीय गुणों से भरपूर है। वैज्ञानिकों ने लाल बुनकर चींटियों का विश्लेषण किया तो इसमें पाया कि इसमें प्रोटीन, कैल्शियम, जस्ता, विटामिन बी ट्वेल्व, लोहा, मैग्नीशियम, पोटेशियम, सोडियम, तांबा और एमिनो एसिड संबंधित कुछ महत्वपूर्ण औषधीय गुण इसके अंदर पाए गए हैं। तो सिमलीपाल काई चटनी का जीआई टैग दे दिया गया है ओडिशा राज्य को। यहीं पे हम जीआई टैग की बात की जाए तो जीआई टैग का अधिनियम आया था 1999 के अंदर, लेकिन इसको लागू किया गया था सितंबर 2003 में। पहला जीआई टैग यह सन 2004 में दार्जिलिंग की चाय को दिया गया। जीआई टैग यह 10 वर्षों के लिए दिया जाता है और इसका आदर्श वाक्य है अतुल्य भारत की अमूल्य निधि।
नेक्स्ट यहीं पे हम कुछ इंपॉर्टेंट जीआई टैग को कवर करेंगे, जैसे कि बसहोली पश्मीनी क्राफ्ट, भद्रवाह राजमा, सुलाई शहद, ये तीनों के तीनों जम्मू कश्मीर राज्य से संबंधित है। चौकवा चावल हो गया असम का, चिकरी वुड क्राफ्ट जम्मू कश्मीर की है, मुशक बुद्धि चावल का जीआई टैग जम्मू कश्मीर को दिया गया, सलेम सागो का जीआई टैग है तमिलनाडु के पास, मेटी केला का भी जीआई टैग तमिलनाडु के पास है, अलीबाग के सफ़ेद प्याज महाराष्ट्र के हैं, मिहिदाना पश्चिमी बंगाल, सोजत की मेहंदी राजस्थान की है और जुड़ेमा राइस वाइन असम की है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में सैन्य अंतरिक्ष यान जिसका नाम क्या है एक्स थर्टी सेवन बी, इसको किसने लॉन्च किया है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा स्पेस एक्स कंपनी। तो स्पेस एक्स कंपनी ने अभी हाल ही में अमेरिका का सैन्य अंतरिक्ष यान एक्स थर्टी सेवन बी इसको लॉन्च किया है। अमेरिका का स्पेस फोर्स मिशन है जिसका नाम क्या है यूएस स्पेस फोर्स 52। इस मिशन के तहत एक्स थर्टी सेवन बी सैन्य अंतरिक्ष यान इसको लॉन्च किया गया है। यहीं पे आपको ध्यान देना है कि एक था भारत का P S L V C fifty seven, इसके द्वारा Aditya L one mission launch किया गया था सितंबर 2023 के अंदर। P S L V C fifty eight इस रॉकेट के द्वारा एक्सपोसेट मिशन लॉन्च किया गया था और एक्सपोसेट मिशन लॉन्च करने वाला अमेरिका के बाद में भारत दूसरा देश बन गया है। नेक्स्ट है, भारत अपनी अगली पीढ़ी के संचार उपग्रह जिसका नाम क्या है जी सेट ट्वेंटी, इसको लॉन्च करने के लिए स्पेस एक्स के फॉल्कन 9 का रॉकेट का इस्तेमाल करेगा। स्पेस एक्स की बात की जाए तो इसकी स्थापना सन 2002 के अंदर हुई थी और इसके संस्थापक थे एलोन मस्क। और इसी के साथ इसके मुख्यालय की बात की जाए तो हाथोर्न जो कि कहाँ पे स्थित है, कैलिफोर्निया अमेरिका के अंदर, यहाँ पे इसका मुख्यालय है। और स्पेस एक्स कंपनी का एक संचार उपग्रह है जिसका नाम क्या है, स्टारलिंक। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में दुनिया का सबसे बड़ा 18 मिलियन टन लिथियम भंडार कहाँ पे मिला है? राइट आंसर हो जाएगा यूएसए यानी अमेरिका के अंदर मिला है। यहीं पे बात की जाए कि विश्व में सबसे बड़ा लिथियम भंडार जो कि कैलिफोर्निया यूएसए के अंदर मिला है, यह साल्टन सागर के नीचे पाया गया है। साल्टन सागर की बात की जाए तो यह कैलिफोर्निया के कोलोराडो रेगिस्तान के अंदर स्थित है। सर्वाधिक यदि लिथियम भंडार वाले देश की बात की जाए तो सबसे अधिक लिथियम के भंडार यह चिली देश के बाद में है, उसके बाद में ऑस्ट्रेलिया और फिर आता है अर्जेंटीना का स्थान। लेकिन यदि बात की जाए कि सर्वाधिक लिथियम उत्पादक देश कौन-कौन से हैं तो इसमें ऑस्ट्रेलिया पहले नंबर पे आ जाएगा, फिर चिली है और थर्ड नंबर पे है चीन। नेक्स्ट यहीं पे कुछ हम इंपॉर्टेंट मरुस्थलों को कवर करेंगे। रब अल खली मरुस्थल यह सऊदी अरब के अंदर स्थित है और विश्व का सबसे रेतीला मरुस्थल है। पेटागोनिया मरुस्थल अर्जेंटीना में है। अटाकामा मरुस्थल यह पेरू और चिली की सीमा पर स्थित है और यह विश्व का सबसे शुष्कतम मरुस्थल है। गोबी का मरुस्थल चीन और मंगोलिया की सीमा पर स्थित है। दस्त ए कबीर मरुस्थल, दस्त ए लूट मरुस्थल यह ईरान के अंदर स्थित है। सहारा मरुस्थल अफ्रीका के अंदर स्थित है और यह विश्व का सबसे बड़ा मरुस्थल है।
ग्रेट विक्टोरिया मरुस्थल की बात की जाए तो यह ऑस्ट्रेलिया में है। टकला मकान मरुस्थल चीन के अंदर है और कालाहारी मरुस्थल यह दक्षिणी अफ्रीका के अंदर बोत्सवाना के अंदर पाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में डीआरडीओ ने कब अपना छियासठवां स्थापना दिवस मनाया है? तो इसका राइट आंसर है एक जनवरी को। यहीं पे यदि डीआरडीओ की बात की जाए तो डीआरडीओ की फुल फॉर्म होती है defence research and development organisation. इसकी स्थापना उन्नीस सौ अट्ठावन के अंदर हुई थी और मुख्यालय है नई दिल्ली के अंदर। यदि इसके वर्तमान में चेयरमैन की बात की जाए तो समीर वी कामत इसके चेयरमैन है। आदर्श वाक्य इसका बलस्य मूलम विज्ञानम या फिर strength origin in the knowledge, ये हो जाएगा इसका आदर्श वाक्य। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दुर्घटना हॉटस्पॉट को मैप करने वाला देश का पहला राज्य कौन सा है? राइट आंसर हो जाएगा पंजाब राज्य। पंजाब राज्य के द्वारा नेविगेशन सिस्टम मैपल्स ऐप पर सभी सात सौ चौरासी दुर्घटना संभावित क्षेत्रों को ब्लैक स्पॉट के रूप में व्यापक रूप से मैप करने वाला पहला भारतीय राज्य बन गया है। नेविगेशन सिस्टम मैपल्स ऐप की बात की जाए तो इसको मैप माई इंडिया के द्वारा विकसित किया गया है और यह पहल मुख्यमंत्री भगवंत सिंह मान की प्रमुख परियोजना कौन सी है? सड़क सुरक्षा बल, इसके हिस्से के रूप में इसको शुरू किया गया है। इस ऐप के द्वारा यात्रियों को आने वाले ब्लैक स्पॉट के बारे में चेतावनी देते हुए पंजाबी में वॉइस अलर्ट प्रदान किया जाएगा। ब्लैक स्पॉट 100 मीटर दूर होने से पहले ही यात्रियों को यह अलर्ट मिल जाएगा, जिससे यात्री सचेत हो सके। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य ने एक साथ 108 स्थानों पर सामूहिक सूर्य नमस्कार कर गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा गुजरात के अंदर। गुजरात में सामूहिक सूर्य नमस्कार करने का गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया है। इस अवसर पर गुजरात के 108 स्थानों के ऊपर पचास हजार से भी अधिक लोगों के द्वारा एक साथ सूर्य नमस्कार किया गया और इस आयोजन का मुख्य कार्यक्रम यह मेहसाणा जिले के मोढेरा सूर्य मंदिर के अंदर इसका आयोजन किया गया। तो ध्यान देना है, सूर्य मंदिर ये कहाँ पे स्थित है? मेहसाणा जिले के अंदर गुजरात में। मैं मोढेरा सूर्य मंदिर ये गुजरात के मेहसाणा जिले के अंदर मोढेरा गांव के अंदर जो पुष्पावती नदी है इसके किनारे स्थित है। मंदिर का निर्माण ये सोलंकी वंश के राजा भीमदेव प्रथम ने करवाया था एक हजार छब्बीस ईस्वी में। यहीं पे यदि कुछ इंपॉर्टेंट प्रमुख मंदिरों की बात की जाए तो लिंगराज मंदिर यह भुवनेश्वर ओडिशा में स्थित है। कंदरिया महादेव मंदिर खजुराहो मध्य प्रदेश में, वृद्धेश्वर मंदिर तमिलनाडु के तंजावुर के अंदर स्थित है और वृद्धेश्वर मंदिर इसका निर्माण चोल शासक राजराज प्रथम ने करवाया था। ये जो वृद्धेश्वर मंदिर है इसको दक्षिण का मेरू भी कहा जाता है। जगन्नाथ मंदिर यह ओडिशा पुरी के अंदर स्थित है और जगन्नाथ मंदिर यह नागर शैली के अंदर बना हुआ है। जगन्नाथ मंदिर का निर्माण बारहवीं शताब्दी में गंग वंश ने किया था। यहीं पे आपको ध्यान देना है कि जो दक्षिण भारत के जितने भी मंदिर हैं यह द्रविड़ शैली के अंदर बने हुए हैं। पद्मनाभ स्वामी मंदिर जो कि केरल के अंदर स्थित है और यहाँ पे भगवान विष्णु की लेटी हुई प्रतिमा है। कामाख्या माता मंदिर जो कि असम के अंदर स्थित है।
नेक्स्ट है कोणार्क मंदिर, जो कि ओडिशा के अंदर स्थित है और कोणार्क मंदिर इसका निर्माण गंग वंश के राजा नरसिंह देव प्रथम ने करवाया था। कोणार्क मंदिर यह सौर ऊर्जा से संचालित होता है और इसी मंदिर को ब्लैक पेगोडा के नाम से भी जाना जाता है। सबरीमाला मंदिर ये केरल के अंदर स्थित है और लॉर्ड अयप्पा का मंदिर है। नेक्स्ट है मकर विलक्कू त्योहार, जिसका संबंध सबरीमाला मंदिर से है। मीनाक्षी मंदिर की बात की जाए तो यह मदुरई तमिलनाडु के अंदर स्थित है। नेक्स्ट यहीं पे हम 6 जनवरी के जो भी Current Affairs है इनका रिवीजन करते हैं। 2023 में भारत में बाघों की मृत्यु के मामले में शीर्ष राज्य कौन सा है? राइट आंसर हो जाएगा महाराष्ट्र राज्य। हाल ही में हाइड्रोपोनिक कृषि के लिए इलेक्ट्रॉनिक मृदा का विकास किसने किया है? तो ये स्वीडन की एक लिम्पोकिंग यूनिवर्सिटी है, इसके द्वारा किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ की ब्रांड एम्बेसडर किसे बनाया गया है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा पिंकी। और ये जो पिंकी है इन्होंने स्माइल पिंकी फिल्म के अंदर भूमिका निभाई थी और यह पिंकी मिर्जापुर उत्तर प्रदेश की रहने वाली है। कड़ियाल साड़ी की बात की जाए तो ये किस राज्य से संबंधित है जिसे हाल ही में जीआई टैग दिया गया है? राइट आंसर हो जाएगा पश्चिमी बंगाल। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में भारतीय नौसेना के उप प्रमुख कौन बन गए हैं? राइट आंसर है दिनेश के त्रिपाठी। दिनेश के त्रिपाठी से पहले संजय जयसिंह यह थे भारतीय नौसेना के उप प्रमुख। हाल ही में द बाबरी मस्जिद राम मंदिर डिलेमा नामक पुस्तक किसने लिखी है? राइट आंसर है माधव गोडबोले। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में गृह मंत्रालय के द्वारा जारी आंकड़ों के अनुसार सबसे अधिक साइबर क्राइम के मामले में किस राज्य के अंदर स्थित है? तो राइट आंसर है तेलंगाना राज्य में। तेलंगाना की स्थापना सन 2014 के अंदर हुई थी। तो ये था आज का हमारा एक इंपॉर्टेंट वीडियो। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, साथ ही हमारे YouTube channel Study147 को Subscribe कीजिए। वीडियो के अंत तक बने रहने के लिए आपका दिल से धन्यवाद। जल्द ही मिलेंगे आपसे नेक्स्ट वीडियो के अंदर, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।